Ricky Ponting, Brian Lara, Jacques Kallis, Sachin Tendulkar, एक दौर था जब इन प्लेयर्स का जलवा था। cricket fans की जुबां पर इनके स्टैट्स जो हैं वो रटे रहते थे, लेकिन फिर दौर बदला, Virat-Rohit जैसे दिग्गजों की बारी आई। इनके बाद अब अगली पीढ़ी को लीड करने के लिए Rishabh Pant जैसे प्लेयर्स हैं। पंत ने जब से Test cricket खेलना शुरू किया है, लोग कहने लगे हैं कि इनके चलते Test cricket देखने वालों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है। और Ponting की माने तो एक दौर में ये रुतबा Sachin Tendulkar का था। एक बातचीत के दौरान Harsha Bhogle ने Ricky Ponting से ऐसा ही कुछ सवाल किया और जवाब में Ponting ने सचिन लारा की खूब तारीफ की। भोगले ने पूछा था कि एक दौर में सचिन, लारा और आप थे, इंजमाम भी इसी ग्रुप में आते थे, क्या आप लोगों के बीच कोई प्रतिद्वंद्विता थी? जवाब में Ponting बोले, शायद लोगों को लगता हो, लेकिन प्लेयर्स के रूप में आप इस बारे में ज्यादा नहीं सोचते। जब मैं आगे आ रहा था, सभी लोग सचिन जैसा बनना चाहते थे। अपनी टेस्ट मैच बैटिंग टेक्निक के चलते सचिन काफी लंबे अंतर से इस युग के लीडर थे। इसी ने उन्हें सबसे अलग किया और ये सिर्फ भारत में ही नहीं था, ये हर उस देश में था जहां वो खेले थे। Jacques Kallis का उदाहरण देते हुए Ponting ने अपनी बात आगे बढ़ाई। वो बोले, Jacques Kallis शायद दूसरे ऐसे बंदे होंगे जिन्हें आप इस ग्रुप में रख सकते हैं। आपको उनके बैटिंग नंबर्स देखने होंगे। मैं सोचता हूं कि उन्होंने 45 टेस्ट शतक के साथ 300 विकेट भी लिए। इनमें से कोई भी एक पकड़ लें, ये बेहतरीन करियर होगा। और फिर उन्होंने तो दोनों ही किए। Ponting ने इस चर्चा में Brian Lara का भी जिक्र किया। Ponting बोले, जब लारा ने वेस्टइंडीज के लिए खेलना बंद किया तो लोगों का खेल में इंटरेस्ट कम हो गया, क्योंकि उनका स्टार प्लेयर वहां था ही नहीं। मैं खुशकिस्मत हूं कि जिन प्लेयर्स का आपने जिक्र किया वो उस ग्रुप को फ्रंट से लीड कर रहे थे। आपको बता दें कि इस ग्रुप में जिन प्लेयर्स का जिक्र हुआ, सचिन और कैलिस सबसे अलग इसमें माने जा सकते हैं। सचिन ने 200 टेस्ट में तिरपन दशमलव सात आठ के एवरेज से पंद्रह हजार नौ सौ इक्कीस रन बनाए। उन्होंने टेस्ट में सबसे ज्यादा इक्यावन शतक जड़े, साथ ही उनके नाम छियालीस विकेट्स भी रहे। जबकि कैलिस ने एक सौ छियासठ टेस्ट मैच में पचपन दशमलव तीन सात की एवरेज से तेरह हजार दो सौ नवासी रन बनाए। जबकि कैलिस ने एक सौ छियासठ टेस्ट मैच में पचपन दशमलव तीन सात की एवरेज से तेरह हजार दो सौ नवासी रन बनाए। उनके नाम टेस्ट में 45 सेंचुरी रही, जबकि गेंद में कैलिस ने इतने ही टेस्ट में दो सौ बानवे विकेट चटकाए। जबकि लारा ने 131 टेस्ट में बावन दशमलव आठ आठ के एवरेज से चौंतीस शतकों के साथ ग्यारह हजार नौ सौ तिरपन रन बनाए। Ponting के नाम एक सौ अड़सठ टेस्ट में इक्यावन दशमलव आठ पांच के एवरेज से तेरह हजार तीन सौ अठहत्तर रन रहे। उनके नाम टेस्ट में इकतालीस शतक थे। वहीं इंजमाम ने 120 टेस्ट में 25 शतकों के साथ उनचास दशमलव छह जीरो की एवरेज के साथ आठ हजार आठ सौ तीस रन बनाए। इस खबर में फिलहाल इतना ही। आपके लिए तमाम जानकारी जुटाई थी हमारे सहयोगी सूरज ने। मेरा नाम है विकास वर्मा। देखते रहिए Lallantop Sports.